हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको आज के ये पेपर में भी दिया हुआ भास्कर है, दैनिक भास्कर पटना संस्करण में भी तो आप पढ़ सकते हैं इसको। तो BPSC PT अंतिम दस दिनों में सफलता के लिए दस जरूरी टिप्स है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नहीं लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो मेरी कोशिश रहता है जहाँ भी अच्छी खबरें रहें उसको आपको दूँ, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो। तो शुरू करते हैं, थोड़ी धुंधला हो सकता है आपको, तो मैं पढ़ देता हूँ, इसको ध्यान से सुने। तो बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से चौंसठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा 16 दिसंबर को आयोजित होगी। यह राज्य भर के 35 जिला मुख्यालयों में 808 परीक्षा केंद्रों पर होगी। इस परीक्षा में सामान्य अध्ययन विषय के वस्तुनिष्ठ प्रकृति के 150 प्रश्न होंगे। परीक्षा के लिए बीपीएससी ने एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। अभ्यर्थियों के पास परीक्षा के लिए दो हफ्ते से भी कम का वक्त बचा है। ऐसे में ज़रूरी है कि अंतिम समय में परीक्षा पर ही पूरा ध्यान केंद्रित किया जाए, तभी सफलता हासिल हो सकेगी। प्री के लिए सबसे पहले बेसिक्स बुक से कॉन्सेप्ट से संबंधित चीज़ें पढ़ लें। इसके साथ साथ बिहार का गहराई से अध्ययन होना चाहिए। करंट अफेयर्स पर मजबूत पकड़ भी जरूरी है। प्रैक्टिस पर ध्यान दें। परीक्षा के लिए अभी सेट प्रैक्टिस पर विशेष ध्यान दें। बिहार और करंट अफेयर्स से रिलेटेड मुद्दों का अध्ययन करें। रेगुलर टेस्ट्स में भी आप भाग ले सकते हैं। इससे सही समय पर और सही तरीके से परीक्षा में सवालों का जवाब दे सकेंगे। यह ध्यान रखने की ज़रूरत है कि नए विषय की ओर से न जाएं, अब तक जो पढ़ा है उसकी ही प्रैक्टिस करें। अच्छे पब्लिकेशन की किताब भी आपको मदद कर सकते हैं। गहराई से अध्ययन ही आपको सफलता दिलाएगा। सरकारी योजनाओं का क्रमवार अध्ययन करें। सरकार के सात निश्चय को अच्छी तरह पढ़कर समझ लें, क्योंकि इससे सवाल आ सकते हैं। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप करेंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो और क्या है कि बारह दिन बचे हैं तो आपके पास है जो कि पढ़ाई और तैयारी के लिए अंतिम दो दिन है जो कि क्या-क्या करना है। तो अंतिम दो दिन परीक्षा केंद्र तलाश ले व पहुँचने तथा वस्त्र आदि तैयार करने के लिए छोड़ दें। देखें क्या पहनकर और क्या लेकर जाना है। जूते नहीं पहनने हैं तो चप्पल लेनी है, दुपट्टा नहीं पहनना तो पूरी बाँह वाला कुर्ता पहनना या नहीं। परीक्षा केंद्र में पहुंचकर असहज होने के बजाय पहले ही तैयारी के साथ घर पर जाएं। तो बिना उत्तर देखे पुराने प्रश्न पत्रों को हल करें। तो क्या-क्या है, पहला, सामग्री संगठित करें। परीक्षा के समय ढेर सारे नोट्स पढ़ने का नहीं है। एक फोल्डर बनाएं जिसमें विषयवार तथा बिंदुवार नोट्स रखें। बेकार लगने वाले नोट्स अलग फोल्डर में रखें। काम के नोट्स का सारांश एक सीट में तैयार करें। इसमें अधिक समय ना लगाएं।
टाइम टेबल बनाएँ, विषयवार तथा बिंदुवार रिवीजन टाइम टेबल तैयार कर, देर रात तक पढ़ाई का समय नहीं रखें। स्मार्ट स्टडी, घंटों बैठकर पढ़ाई करने के बजाय स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करें। चालीस चालीस मिनट के अध्ययन के तीन हिस्से बनाएँ, इनमें अलग अलग टॉपिक पढ़ें, बीच में ब्रेक लें, नाश्ते, भोजन, अन्य नित्य क्रियाओं के साथ समय रखें। चौथा, पिछले पेपर सॉल्व करें। आप तैयारी कर चुके हैं, पूरे साल पढ़ चुके हैं, अब इस परीक्षा के पुराने प्रश्न को हल करें बिना उत्तर देखे, फिर उन्हें चेक कर अपनी क्षमता पहचानें। फिर पांचवा क्या है, जो नहीं जानते उसे पढ़े। पुराने प्रश्न हल करते समय आपको पता चले कुछ पॉइंट्स आपसे छूट गए हैं और उन्हें पढ़ें। छठा, अपना पेपर बनाएँ। कुछ महीने पहले से जो आप तैयारी कर रहे हैं उसे परखने के लिए अपना प्रश्न पत्र बनाएँ और उसे हल करें। सातवां, पेपर कैसा होगा देखें। बहुत से परीक्षार्थियों को पता नहीं होता कि पेपर कैसा आएगा, इसलिए वे पेपर सामने आते ही घबरा जाते हैं। आप देखें पेपर कैसा होगा, नाम या रोल नंबर कैसे लिखना है, प्रश्न के उत्तर गोले करके देने हैं या टिक मार करके लगा कर काले पेन से उत्तर देने हैं या पेंसिल से। आठवां, खाओ पियो और कसरत करो। परीक्षा है, इसका तनाव दिमाग से निकाले, समय पर खाएँ पिएँ और कसरत करें, क्योंकि आपके दिमाग और शरीर दोनों को है जो कि आपको ठंडक पहुंचेगी, दोनों को आराम मिलेगा। नौवां, ग्रुप स्टडी, अकेले बहुत पढ़ लिए हैं, अब उन लोगों से साथ भी स्टडी करें जो परीक्षा दे रहे हैं, इससे आपको पता चलेगा कि पढ़ते समय आपको कौन कौन से पॉइंट छूट गए हैं। दसवां, सही उत्तर याद करें। यह ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पत्र है, यानी हर प्रश्न के साथ चार या पाँच विकल्पों में से सही चुनना है। विकल्प एक जैसे भ्रमित और भ्रमित करने वाले हैं, आपको लगेगा ये सही है वो सही नहीं है, इसलिए इस भ्रम से बचने के लिए सही उत्तर याद कर लीजिए, कोई सही तो पूरा जो सारांश है उसको विस्तार से बताता हूँ कि मतलब क्या है कि आप है जो कि आप सिर्फ रिवीजन कर सकते हैं। रिवीजन करने के लिए टाइम टेबल बनाएँ और एक स्मार्ट स्टडी के लिए घंटों पढ़ाई करने के बाद स्मार्ट चालीस चालीस मिनट के तीन हिस्से में बांटे कि आज मुझे जीएस देखना है, बस रिवीजन करें कि जिससे आपको लगे कि नहीं ये देख लूँगा डाटा से लेकर तो उसको करें। पिछला जो BPSC में आया उसको देख ले, जो नहीं जानते उसको पेन लेकर रखें, उसको चलाइएगा तो निश्चित माइंड में रहेगा कि यहाँ पर मैंने टिक मारा है। उसके बाद बहुत सारे लोगों को रहता है कि पेपर कैसा आएगा क्या आएगा, तो आप पेपर को पहले देख लें कि इस तरह करना है भरना है। खासकर जो टेस्ट सीरीज में भाग लेते हैं उनके लिए काफ़ी आसान होती है, जो कभी नहीं भाग लेते हैं बहुत कम परीक्षाएँ उनको दिक्कत हो सकती है। और ज़्यादा टेंशन लेने के इसमें नहीं है कि बहुत ज़्यादा माथा की बहुत बहुत लोग पता चला कि पाँच दिन से सो ही नहीं रहे हैं कि क्या होगा, मेरा पीटी नहीं होगा तो कैसे आगे मेंस दूँगा, तो ये सब सारी चिंताएँ छोड़ दो, जो तैयारी है उसी को बोलो रिजल्ट आए। एक चीज़ क्लियर बता दूँ कि जो ये तो हो गया आपको दस दिन के जो है रिवीजन के, लेकिन आपकी जो पूरी रिजल्ट जो निर्भर करेगी जनरली वो आपको पहले की तैयारी है।
भले ही दो चार नंबर जो नज़दीक है उसे रिज़ल्ट आ जाए या ना आए, लेकिन जो अगर आप मान लिया कट ऑफ़ पंचानवे आता है तो निश्चित है कि आप अस्सी जिनका सिलेक्शन होना है वो नब्बे नंबर तैयार हो चुके होंगे, या पचासी नंबर के लिए उतना तैयारी हो चुके। अगर जिनकी तैयारी पचासी नंबर लायक नहीं होगी उनका सिलेक्शन नहीं होगा प्री में। तो यही है। तो ये जो टिप्स है ये ये एम रहमान है डॉक्टर, ये अनिल मिश्रा है, इन्हीं का है। तो आप लोगों के मुझे लगा कि ये अच्छा लगेगा और क्योंकि एक्सपर्ट भी हैं तो मैं आपके लोगों को पहुंचा दिया। और मेरा उद्देश्य यही रहता है कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जो अनुभव है वो अनुभव के कारण कम से कम है जो कि आप लोग है जो कि प्री डिस्क्वालीफाई ना हो। मेहनत तो आपका काम आएगा ही, जब आपने कितनी मेहनत की है पिछले दिनों में वो सबसे ज़्यादा फ़र्क करेगा। और दस दिन में ये है कि आप बहुत ज़्यादा प्रेशर भी ना लें कि एकदम कितने सारे सीट निकले हैं इसमें नहीं होगा तो फिर कभी पीटी नहीं होगा। महिला आरक्षण है, खासकर पुरुषों के लिए देख रहा हूँ कि खासकर तिरसठवीं BPSC PRE में बहुत लोगों का नहीं हुआ तो नहीं ये महिला आरक्षण ही है बर्बाद, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि इस बार तो सीट भी बहुत ज़्यादा है। ये सरकार की नीति चेंज होते रहती है, इसके लिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। तो इसी सुझाव के साथ धन्यवाद।